नमस्कार, SBT News पर आप देख रहे हैं राजस्थान के श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। श्रीगंगानगर शहर के जवाहर नगर इलाके में तीसरा कोरोना पॉजिटिव रोगी मिला है। पॉजिटिव आया ये रोगी केवल 19 महीने का बच्चा है। इसकी ट्रैवल हिस्ट्री दिल्ली और श्रीगंगानगर के बीच की रही है। इस बच्चे का सैंपल आज जांच में पॉजिटिव पाए जाने के बाद चिकित्सा और पुलिस प्रशासन की टीम सतर्क हो गई। पुलिस और प्रशासनिक अधिकारी बच्चे के घर के आसपास पहुंचे। चिकित्सा विभाग की टीम को बच्चे के परिजनों के संपर्क में आए लोगों का सर्वे शुरू कर दिया गया है। जिला अस्पताल के पीएमओ डॉक्टर के एस कामरा ने बताया कि 19 माह का ये बच्चा दिल्ली से गंगानगर आया था। संदिग्ध होने पर इसका सैंपल जांच के लिए भेजा गया, जो पॉजिटिव पाया गया। इसकी रिपोर्ट आज दोपहर ही प्राप्त हुई है। जवाहर नगर क्षेत्र में कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद प्रशासन ने उस इलाके को अपने कब्जे में लेने की कार्यवाही शुरू कर दी है। श्रीगंगानगर में अब तक तीन कोरोना पॉजिटिव पाए जा चुके हैं। पॉजिटिव रोगियों की संख्या लगातार बढ़ने पर प्रशासन के चेहरे पर चिंता की लकीरें साफ दिखाई देने लगी है। बच्चे के परिजनों के भी सैंपल ले जाने की कार्यवाही की जाएगी। बढ़ते तापमान के कारण मौसम विभाग के तापमापी का पारा भी उबलने लगा है। बुधवार को तो दोपहर 12 बजे तक ही अधिकतम तापमान 45 डिग्री के करीब पहुंच चुका था। इससे अनुमान लगाया जाने लगा कि आज श्री गंगानगर शहरी इलाके में इस गर्मी का सर्वाधिक तापमान दर्ज होगा। लगातार बढ़ते तापमान के साथ लू चलते रहने से आम जनजीवन प्रभावित होने लगा है। हालांकि लॉकडाउन के कारण अधिकांश लोग घरों में ही रहते हैं, लेकिन लू और गर्मी के कारण घर के भीतर भी शीतलता की तलाश रहती है। लोग लू से बचाव के लिए शीतल पेय और ठंडे पदार्थों का सेवन अधिक कर रहे हैं। श्रीगंगानगर के बसंती चौक एरिया के कर्फ्यूग्रस्त इलाके में आने जाने वाले हर व्यक्ति का रिकॉर्ड संधारित किया जा रहा है। इसके लिए जिला प्रशासन ने नायब तहसीलदार सतपाल सिंह को जिम्मेदारी सौंपी है। उपखंड अधिकारी उमेश सिंह रत्नू ने बताया कि कर्फ्यूग्रस्त एरिया में आवश्यक सेवाओं के साथ अनुमति लेकर आने जाने वाले हर व्यक्ति का नाम पता रजिस्टर में दर्ज करने के लिए नायब तहसीलदार को नियुक्त किया गया है। श्रीगंगानगर के बसंती चौक एरिया में कोरोना पॉजिटिव दो रोगी मिलने के बाद ब्रह्म कॉलोनी, बलवंत सिंह की ढाणी और हरदीप सिंह की कॉलोनी में घोषित कर्फ्यू में हालात सामान्य हैं। हर गली को बैरिकेड्स लगाकर बंद कर दिया गया है। यहाँ पुलिस जाब्ता तैनात है। लोग अपने घरों में कैद हैं। कर्फ्यू में शामिल नए एरिया में आज से सब्जी विक्रेता को भी अनुमति जारी कर दी गई है। दूध की सप्लाई सरस डेयरी कर रही है। इधर हनुमानगढ़ जंक्शन पुलिस ने हनीट्रैप मामले में दो महिलाओं को गिरफ्तार किया है। इन महिलाओं को आज अदालत में पेश करके रिमांड दरियाफ्त किया जाएगा। इन महिलाओं ने अपनी गैंग के लोगों के साथ मिलकर एक व्यक्ति को दुष्कर्म के मुकदमे में फंसाने की धमकी देकर रुपयों की मांग की थी। थाना प्रभारी नरेश गेरा ने बताया कि इस मामले में 40 साल की पारो देवी और 30 साल की विमला देवी को गिरफ्तार किया गया है। श्रीगंगानगर के पुरानी आबादी थाना क्षेत्र में पिछले दिनों पिस्तौल की नोक पर एक दुकानदार को लूटने के मामले में फरार दो आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। दोनों आरोपियों को पुलिस ने बुधवार दोपहर बाद न्यायालय में पेश किया। पुरानी आबादी थाना प्रभारी रणजीत सेवदा ने बताया कि ताराचंद वाटिका रोड पर मोबाइल शॉप का संचालन करने वाले युवक जसवंत नरूला से पिछले दिनों तीन युवकों ने पिस्तौल की नोक पर लूट की थी। पुलिस ने दोनों फरार आरोपियों को मंगलवार शाम को गिरफ्तार कर लिया। इनकी पहचान अजय और मनोज के रूप में हुई है।
श्रीगंगानगर में दो दिन पहले ब्रह्म कॉलोनी एरिया में पॉजिटिव आया दूसरा व्यक्ति कैसे कोरोना संक्रमित हुआ, इसका अभी तक पता नहीं चल पाया है। इस व्यक्ति की पूरी संपर्क हिस्ट्री नहीं मिलने से प्रशासन की चिंता बढ़ी हुई है। अब तक जिन लोगों के इस रोगी से संपर्क की जानकारी मिली थी, उन सभी को आइसोलेट और क्वारंटाइन किया जा चुका है। करीब डेढ़ दर्जन लोगों के सैंपल भी कल ही जांच के लिए भेजे जा चुके हैं। RCHO doctor H S Barar ने बताया कि सोमवार देर रात को जिस व्यक्ति की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, उसके सभी करीबी संपर्क वालों से अन्य संपर्क वालों की जानकारी जुटाई जा रही है। इस बीच स्वास्थ्य विभाग की टीम ने प्रभावित क्षेत्र में ही कैंप लगाकर सर्वे में चिन्हित लोगों के रैंडम सैंपल लिए हैं। PMO doctor K S Kamra ने बताया कि अस्पताल में भी रैंडम सैंपलिंग का काम जारी है। सूरतगढ़ कस्बे के वार्ड नंबर छह में बीती रात घर के सेकंड फ्लोर से नीचे गिरने पर एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। युवक को शहर के एक निजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। पुलिस कंट्रोल रूम के एसआई गुरसेव सिंह खोसा ने बताया कि हादसे में 20 साल का गणेश गंभीर रूप से घायल हो गया। उसे रात करीब डेढ़ बजे शिव चौक स्थित एक निजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया। श्रीगंगानगर जिला परिवहन कार्यालय में काम शुरू हो चुका है, लेकिन आवेदकों की संख्या काफी कम है। फिलहाल केवल उन्हीं लोगों को बुलाया जा रहा है जिनकी अपॉइंटमेंट लॉकडाउन के कारण कैंसिल हो गई थी। जिला परिवहन अधिकारी सुमन डेलू ने बताया कि नए ड्राइविंग लाइसेंस के लिए आवेदन अभी स्वीकार नहीं किए जा रहे। उन्होंने बताया कि लॉकडाउन के कारण जिन आवेदकों की अपॉइंटमेंट कैंसिल हो गई थी, उन सभी को अब रीशेड्यूल कर बुलाया जा रहा है। श्रीगंगानगर में कल तक तो एफसीआई को सरकारी गेहूं के लिए बारदाना नहीं मिल रहा था, इस कारण गेहूं का उठाव नहीं हो पा रहा था। अब एफसीआई के ठेकेदार की लेबर द्वारा हड़ताल कर दिए जाने के कारण सरकारी गेहूं का उठाव ठप हो गया है। बताया जा रहा है कि एक गैस एजेंसी में एक श्रमिक की मौत के बाद ठेकेदार की लेबर ने वेयरहाउस में अनलोडिंग का काम ठप कर दिया है। इस कारण मंडी से भी गेहूं के थैले उठाव का काम रुका हुआ है। खाद्य व्यापार संघ के अध्यक्ष हनुमान गोयल के अनुसार मंडी में करीब तीन लाख थैले सरकारी गेहूं के पड़े हैं। इस कारण व्यापारी और किसानों को परेशानी हो रही है। हनुमानगढ़ जिले के रावतसर थाना क्षेत्र में मंगलवार रात सड़क दुर्घटना में दो जनों की मौत हो गई। पिकअप द्वारा मोटरसाइकिल में टक्कर मारे जाने से ये दुर्घटना हुई। हादसे के बाद पिकअप चालक मौके से फरार हो गया। एसआई छोटू राम ने बताया कि मंगलवार रात 10 बजे थालड़का में अज्ञात पिकअप ने मोटरसाइकिल में टक्कर मार दी। तेज गति से आई पिकअप की टक्कर लगने से मोटरसाइकिल सवार दो व्यक्ति नीचे गिरकर बुरी तरह से घायल हो गए। उन दोनों की मौके पर ही मौत हो गई। मॉडिफाइड लॉकडाउन और सैंतालीस डिग्री तापमान के बीच श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर ड्यूटी दे रहे पुलिसकर्मियों को गर्मी से बचाने के लिए ग्लूकोन-डी के पैकेट वितरित किए गए हैं। बुधवार को पुलिस अधिकारियों ने नाकों पर तैनात कार्मिकों को ग्लूकोन-डी के पैकेट वितरित किए। सीओ सिटी इस्माइल खान ने बताया कि प्रवासी भारतीय डॉक्टर सुरेंद्र जिंदल ने 250 ग्लूकोन-डी के पैकेट जिला पुलिस को भेंट किए थे। इन पैकेटों को लॉकडाउन में ड्यूटी दे रहे जवानों में वितरित करवाया गया।
हनुमानगढ़ जिले के नोहर थाना क्षेत्र में मोटरसाइकिल चोरी के आरोप में पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस के अनुसार वार्ड नंबर छह के अनिल कुमार जाट ने रिपोर्ट दी है। उसने बताया कि मंगलवार दोपहर उसकी बाइक घर के आगे खड़ी थी। शाम को देखा तो अज्ञात चोर उसे चुरा कर ले गए। सादुल शहर लालगढ़ मार्ग पर बुधरवाली अंडरब्रिज के निकट बुधवार सुबह एक युवक का शव बरामद हुआ। सूचना मिलने पर लालगढ़ जाटान पुलिस मौके पर पहुंची और शव को मोर्चरी में रखवाया। पुलिस ने बताया कि अंडरब्रिज के पास मिले शव की शिनाख्त सादुल शहर के वार्ड नंबर एक के गंगाराम बावरी के रूप में हुई है। खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग के अतिरिक्त खाद्य आयुक्त सुरेश गुप्ता ने समर्थन मूल्य पर गेहूं की खरीद में गिरदावरी की अनिवार्यता खत्म करने की मांग को लेकर श्रीगंगानगर जिला कलेक्टर शिव प्रसाद मदन नकाते को पत्र भेजकर इस संबंध में टिप्पणी सहित तथ्यात्मक रिपोर्ट मांगी है। इस संबंध में श्रीकरणपुर विधानसभा के विधायक गुरमीत सिंह कुन्नर ने मुख्यमंत्री ashok gehlot को पत्र लिखकर गिरदावरी की अनिवार्यता खत्म करने की मांग की थी। कोरोना वायरस से जहां पूरा विश्व भयभीत है, वहीं कोरोना ने विवाह समारोह में भारी तामझाम और जमकर होने वाले फिजूल खर्ची पर भी लगाम कस दी है। फिजिकल डिस्टेंसिंग से कोरोना वायरस संक्रमण को रोकने के लिए राज्य सरकार ने विवाह समारोहों में शामिल होने वालों की संख्या निर्धारित कर दी। इस कारण श्रीगंगानगर के मैरिज गार्डन का काम नहीं चल पा रहा है। मैरिज पैलेस संचालकों के सामने पूर्व में की गई बुकिंग कैंसिल होने के कारण रखरखाव तक करना मुश्किल हो गया है। मैरिज पैलेस तो अब विवाह समारोह की बुकिंग के लिए तरस रहे हैं। लॉकडाउन में बेरोजगार हुए हाथ के कारीगर परिवार से जुड़े लोगों को दो माह तक निःशुल्क राशन उपलब्ध करवाने के लिए श्रीगंगानगर जिला प्रशासन ने आज से सर्वे शुरू कर दिया है। विशेष श्रेणी में उन लोगों को शामिल किया गया है जो हाथ के कारीगर हैं और अपना रोजगार करके परिवार चला रहे थे। उपखंड अधिकारी उमेश सिंह रतनू ने बताया कि विशेष श्रेणी के परिवारों को चिन्हित करने के लिए ग्रामीण क्षेत्र में बूथ लेवल अधिकारी और ग्राम स्तरीय कोर कमेटी और शहरी क्षेत्र में बूथ लेवल अधिकारी और नगर परिषद से करवाया जा रहा है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।